नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि एक फरवरी के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट यहाँ पे रहने वाले हैं। तो हम लोग जो है वो H P U U G first second third year का जो री इवैल्यूएशन का रिजल्ट है उसके रिगार्डिंग एक अपडेट रहेगा। इसी के साथ जो है वो डाक विभाग में यहाँ पे बम्पर भर्ती निकली हुई है, उसके रिगार्डिंग अपडेट रहेगा। इसी के साथ एसएससी में भी जो है वो चौदह हज़ार Vacancies निकली हुई हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ में जो है वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी अब जो है वो अपनी उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन इस तरीके से करवाएगी, तो ये कौन सा तरीका है इसके रिगार्डिंग भी जो है वो एक अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने जो है वो बीएड फर्स्ट सेमेस्टर का जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है वो जारी कर दिया है, तो उसके रिगार्डिंग भी अपडेट रहेगा। इसी के साथ सी I S F में भी जो है वो Vacancies निकली हुई है, उसके रिगार्डिंग भी अपडेट रहने वाला है। साथ में ही जो है वो इनकम टैक्स और एल I C department में भी यहाँ पे जो है वो Vacancies निकली हुई हैं, तो उनके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेंगे। इसी के साथ हम लोग कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो नोटिफिकेशंस आए हुए थे पिछले एक वीक में उसके बारे में, में बात करेंगे और कुछ एक रिजल्ट्स भी आए हुए थे उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ H P U Sardar Patel university, Himachal Pradesh technical university और HP Board से संबंधित भी कुछ एक अपडेट जो है वो रहने वाले हैं। और साथ में ही जो है वो पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले से भी यहाँ पे एक अपडेट आया हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ कर्मचारी चयन आयोग पे जो है वो एक बड़ा अपडेट आने वाला है, तो उसके रिगार्डिंग भी अपडेट रहेगा। और साथ में ही जो है वो अग्निवीर भर्ती की जो लिखित परीक्षा हुई थी उसका परिणाम भी घोषित हो गया है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की, तो कर्मचारी चयन आयोग पे सीएम लेंगे फैसला। तो पेपर लीक का मामला पकड़े जाने के बाद जो है वो यहाँ पे कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर को सस्पेंड कर दिया गया था, जिसको लेके जो है वो अब राज्य सरकार जल्दी फैसला ले सकती है, क्योंकि यहाँ पे विजिलेंस ने जो है वो अपनी प्रारंभिक रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंप दी है। और इसी के साथ जो है वो शिक्षा सचिव अभिषेक जैन को भी यहाँ पे प्रशासनिक जाँच करने के लिए नियुक्त किया गया था, तो उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट जो है वो यहाँ पे राज्य सरकार को सौंप दी है। अब यहाँ पे जो ये जांच है अभी और छः महीने चलेगी, मतलब इतना वक्त और लग जाएगा। तो यहाँ पे जो हज़ारों युवाएँ हैं युवा हैं वो अभी भी यहाँ पे नौकरियों का इंतजार कर रहे हैं। पेपर लीक मामला आने के बाद जो है वो यहाँ पे ये सारी भर्तियाँ लटकी हुई हैं, तो इसके रिगार्डिंग जो है वो मुख्यमंत्री जल्द ही यहाँ पे फैसला ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हज़ारों युवा जो है वो परेशान हैं, क्योंकि यहाँ पे भर्तियाँ चल नहीं पा रही हैं। तो इसी वजह से जो है वो राज्य सरकार इस पे भी जल्दी से फैसला लेना चाहती है। तो इसके रिगार्डिंग जो भी फैसला आएगा आप लोगों को यहाँ पे कुछ एक दिनों में देखने को मिल सकता है।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले से संबंधित है। तो पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में सात राज्यों में सीबीआई की रेड। तो प्रदेश के सात जिलों में भी सीबीआई की टीमों ने छापेमारी की है और इससे पहले जो है वो चंडीगढ़ में जो है वो ये मामला दर्ज किया गया था और वहाँ पे भी जो है वो अलग अलग एफआईआर यहाँ पे हुई थी। तो यहाँ पे जो है वो शिमला में की, की टीम ने देश भर के तेईस जगहों पे जो है वो दबिश करी है। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा, ऊना, हमीरपुर, कुल्लू, शिमला और सिरमौर जिलों में भी सीबीआई ने छापेमारी की है। कांगड़ा और हमीरपुर में कई स्थानों के रिकॉर्ड खंगाले गए हैं और यहाँ कार्रवाई काफ़ी देर तक जारी रही। इस दौरान सीबीआई के कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज भी जो है वो अपने कब्जे में लिए। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला से संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने टर्म वन की विशेष परीक्षा देने के लिए छात्रों को जो है वो एक मौका दिया हुआ था। तो यहाँ पे जो टर्म वन विशेष परीक्षा देंगे टेंथ और प्लस टू के छात्र, उनकी जो है वो यहाँ पे डेट शीट जारी हो गई है। तो ये जो भी स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की वेबसाइट पर जाके जो है वो अपनी डेट शीट यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो टेंथ की टर्म वन की परीक्षा होनी है वो दस फरवरी से होंगी और इसी के साथ यहाँ पे जो प्लस टू की परीक्षाएँ होनी है, जो यहाँ पे स्पेशल चांस मिला हुआ था उन तो उनकी परीक्षाएँ भी यहाँ पे जो है वो दस फरवरी से ही स्टार्ट होंगी और सतारह फरवरी तक चलेंगी। तो यहाँ पे जो भी टेंथ और प्लस टू की ये विशेष टर्म, फर्स्ट टर्म की जो विशेष परीक्षाएँ होनी है, ये परीक्षाएँ जो है वो दस फरवरी से लेके सतारह फरवरी तक चलेंगी। नेक्स्ट अगर अब हम लोग यहाँ पे इस वीक जितने भी नोटिफिकेशंस रहे तो उनकी बात करें तो यहाँ पे शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने जो है वो मार्च 2023 में होने वाली टेंथ और प्लस टू की जो परीक्षाएँ हैं उनकी फाइनल डेट शीट यहाँ पे जारी कर दी है। ये डेट शीट जो है वो आप लोग हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की वेबसाइट पे देख सकते हो। इसी के साथ जो यूजीसी नेट होना है यहाँ पे दिसंबर 2022 का, उसकी लास्ट डेट जो है वो उसको बढ़ा दिया गया है और इसके संबंध में एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। और यूजीसी नेट दिसंबर दो हज़ार बाईस की परीक्षा जो है वो इक्कीस फरवरी से लेकर दस मार्च दो हज़ार तेईस तक चलेगी। इसी के साथ जो हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर है, उन्होंने अपना जो भी उनका एक यहाँ पे कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है उसकी तिथियाँ यहाँ पे जारी कर दी हैं। तो ये परीक्षा जो है वो चौदह मई को होगी और इसके रिगार्डिंग जो भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म निकलेंगे तो ये फॉर्म जो है वो आपके मार्च मंथ में आएँगे यहाँ पे। इसी के साथ कुछ एक वीकली रिजल्ट्स अपडेट की भी बात करें तो शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने यहाँ पे जो है वो टैट का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। तो जो भी उम्मीदवार हैं वो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की वेबसाइट पे जाकर अपना टैट का रिजल्ट यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने असिस्टेंट प्रोफेसर का स्क्रीनिंग टेस्ट का रिजल्ट जो है वो भी घोषित कर दिया है। और इसी के साथ राजकीय वल्लभ महाविद्यालय मंडी में पंद्रह जनवरी को हुई सेना भर्ती में जो है वो अग्निवीर लिपिक का जो परीक्षा परिणाम है वो भी जारी जो है वो कर दिया गया है।
इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो शिमला में आयोजित अग्निवीरों की लिखित परीक्षा का परिणाम जो है वो जारी हो गया है और अब जो है वो उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो दो जन यहाँ पे दो से छः फरवरी तक चलेगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे एलआईसी में जो है वो नौ हज़ार तीन सौ चौरानवे Vacancies निकली हुई हैं। तो एलआईसी ने नोटिफिकेशन जारी कर जो है वो यहाँ पे डेवलपमेंट ऑफिसर के पदों पे नौ हज़ार तीन सौ चौरानवे Vacancies निकाली हुई हैं और इसके लिए जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है यहाँ पे दस फरवरी दो हज़ार तेईस रखी गई है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो L I C India dot in की वेबसाइट पर जाके जो है वो दस फरवरी तक अपन इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ जो है वो यहाँ पे सी I S F में भी जो है वो चार सौ इक्यावन पदों पे Vacancies निकली हुई हैं। इसके लिए जो है वो C I S F R E C T T dot in की वेबसाइट पे जाके जो है जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते। इसी के साथ जो है वो यहाँ पे डाक विभाग में भी जो है वो चालीस हज़ार से ज़्यादा पदों पे जो है वो भर्तियाँ निकली हुई हैं। इसके लिए जो भी अयोग्य उम्मीदवार हैं वो यहाँ पे post of Indian post office की वेबसाइट पर जाकर इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए जो अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी वो यहाँ पे सोलह फरवरी फरवरी रहेगी। तो जो भी उम्मीदवार हैं इंटरेस्टेड डाक विभाग में वो इसके लिए जो है वो जल्दी से अप्लाई कर सकते हैं। और इसी के साथ जो है वो एसएससी के थ्रू भी यहाँ पे मल्टी टास्किंग टास्किंग स्टाफ के चौदह हज़ार पद जो है वो भरे जाएंगे। इसके लिए जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे S S C dot N I C dot in की वेबसाइट पे जाके जो है वो सतारह फरवरी दो हज़ार तेईस तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो एस एस सी के लिए जो अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी वो यहाँ पे सतारह फरवरी दो हज़ार तेईस जो है वो रहेगी। अगर इसके लिए आयु सीमा की बात करें तो अठारह से पच्चीस साल के बीच यहाँ पे होनी चाहिए आयु। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसकी बात करें तो इसके लिए किसी मान्यता प्राप्त स्कूल से जो है वो टेंथ पास की गई होनी चाहिए और जो एप्लीकेशन फीस है यहाँ पे सौ रुपये जो है वो रहेगी। इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे इनकम टैक्स में भी डिपार्टमेंट में जो है वो भर्तियाँ निकली हुई हैं। तो इसके लिए जो यहाँ पे आपकी Vacancies रहेगी वो सेवेंटी टू पदों पे इसकी वैकेंसी रहेगी और इसके लिए जो आयु सीमा है वो अठारह से तीस साल रखी गई है। और इसके लिए जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे T N I N C O M E तो यहाँ पे T income T N income tax dot G O V dot in की वेबसाइट पे जाके जो छः फरवरी तक इसके लिए अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी से रहने वाला है। तो सरदार पटेल विश्वविद्यालय करवाएगा बीएड। तो यहाँ पे चार हज़ार पचास प्रशिक्षुओं ने करवाया पंजीकरण, पाँच जिलों के पैंतीस कॉलेज चयनित। तो इकतीस केंद्रों पर करवाई जाएगी ये परीक्षा। तो SPU जो है वो पाँच जिलों के इकतीस परीक्षा केंद्रों पर ये परीक्षा फरवरी या मार्च महीने के पहले सप्ताह में करवाने की तैयारी में है। तो मैंने आप लोगों को बोला ही था कि आपकी जो परीक्षाएँ हैं यहाँ पे फरवरी लास्ट या मार्च में स्टार्ट, मार्च स्टार्टिंग में हो जाएंगी। तो यहाँ पे जो है वो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी या तो आपकी जो बीएड की परीक्षाएँ हैं वो फरवरी लास्ट वीक में या मार्च फर्स्ट वीक में जो है वो करवा देगा। तो इसके लिए जो है वो पाँच जिलों के बीएड कॉलेजों में जो है वो परीक्षा केंद्र बनाए हुए हैं, तो इसमें पैंतीस कॉलेजों को यहाँ पे चयनित जो है वो किया गया है। तो बीएड कोर्स के लिए अभ्यर्थियों के पंजीकरण का कार्य अंतिम चरण में है, क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले बोला था कि डिले इसलिए वजह से हो रहा है क्योंकि आपके रजिस्ट्रेशन यहाँ पे जनरेट नहीं हो पाए हैं। तो ये जो भी रजिस्ट्रेशन का काम है ये फरवरी फर्स्ट वीक में पूरा कर लिया जाएगा। और इसी के साथ जो यहाँ पे फरवरी सेकंड वीक है उसमें बीएड के परीक्षा फॉर्म जो हैं वो आ जाएंगे और जो आपके एग्ज़ाम है उसके बाद या तो फरवरी लास्ट वीक में या मार्च फर्स्ट वीक में जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट HPU की बात करें तो सीधे मूल्यांकन केंद्रों पर भेजी जाएंगी उत्तर पुस्तिकाएं, समय की बचत होने से समय पर परिणाम घोषित करने की होगी सुविधा। तो यहाँ पे यूजी के जो कोर्सेज के परीक्षा परिणाम समय पर घोषित करने के लिए हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय जो है वो अब कॉलेज में परीक्षा समाप्त होने के बाद विद्यार्थियों की जो आंसर शीट्स हैं उनको परीक्षा केंद्रों में सीधा ही भेज देगा। मैंने आपको लोगों को एक पहले भी न्यूज़ बताई थी कि यहाँ पे जो अब जो है जित जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा उसमें जो भी आपका सबसे बड़ा कॉलेज होगा वहाँ पर परीक्षा केंद्र बनेगा और उस डिस्ट्रिक्ट के सभी कॉलेजेस के के पेपर जो है वो उस परीक्षा केंद्र में जाएंगे। तो यहाँ पे मूल्यांकन केंद्रों पे उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पूरा होने के बाद जो है वो विद्यार्थियों के बोर्ड जो है वो ऑनलाइन ही हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय को भेजे जाएंगे। यानी कि आपके जैसे पेपर वहाँ पे मान लो हमीरपुर कॉलेज है तो जो गवर्नमेंट कॉलेज हमीरपुर आणु है वहाँ पे हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट के सभी पेपर वहाँ पे चले जाएंगे और वहाँ पे उनकी चेकिंग होगी और जैसे ही चेकिंग होगी उसके बाद ऑनलाइन ही आपके मार्क्स जो है वो HPU की वेबसाइट पर अपलोड हो जाएंगे। तो इसके लिए जो है वो पहले ये किया जाता था कि पहले एग्ज़ाम होते थे और जो भी आंसर शीट्स होती थी उनको HPU भेजा जाता था, जिसके लिए वहाँ पे बीस से ज़्यादा दिन लग जाते थे। लेकिन अब जो है वो जैसे ही आपके एग्ज़ाम होंगे उसके बाद उनको जो है वो यहाँ पे इवैल्यूएशन सेंटर्स में भेज दिया जाएगा, जिससे यहाँ पे बीस से पच्चीस दिनों की बचत होगी। और यहाँ पे जो राज्यपाल थे राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, उन्होंने भी यहाँ पे सख्त निर्देश दिए थे HPU को कि जो विद्यार्थी यहाँ पे शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं उनके परीक्षा परिणाम जो है वो सही समय पर घोषित किए जाएँ। तो इसको लेके भी जो है वो एक कमेटी गठित की गई है और इस कमेटी की रिपोर्ट जो है वो कुलपति प्रोफेसर प्रकाश बंसल को सौंपी जाएगी। और हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय जो है वो स्नातक स्तर के कोर्सेज के परीक्षा परिणाम समय पर घोषित करने के लिए मूल्यांकन केंद्रों का क्लस्टर तैयार जो है वो करेगा। तो ये क्लस्टर भी यहाँ पे तैयार जो है वो हो गए हैं। तो आपके पेपर जो है वो अब सीधे ही परीक्षा केंद्र से इवैल्यूएशन सेंटर में चले जाएंगे और जिस जिसकी वजह से यहाँ पे रिजल्ट जो है वो बहुत जल्दी बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो एक महीना पहले ख़राब होता था वो बच जाएगा। और इसी के साथ अगर हम लोग यहाँ पे यूजी फर्स्ट ईयर री इवैल्यूएशन के रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पे न्यूज़ आ रही थी कि आपका रिजल्ट जो है वो बन के तैयार हो गया है और आपके पेपर की भी जो चेकिंग है वो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से हो गई है और आपका रिजल्ट जो है वो किसी भी समय यहाँ पे जारी हो सकता है। तो आपका रिजल्ट अभी जल्दी से ही आने वाला है क्योंकि आपका रिजल्ट बन गया है और आपके पेपरों की चेकिंग भी हो गई है। इसी के साथ सेकंड ईयर की बात करें तो री इवैल्यूएशन रिजल्ट की, तो उनके पेपरों की चेकिंग अभी चली हुई है, तो उनके रिजल्ट आने में यहाँ पे थोड़ा सा डिले हो सकता है, यानी कि उनका रिजल्ट जो है वो यहाँ पे दस फरवरी तक ही जारी होगा। और क्योंकि यहाँ पे जो है वो पहले यूजी फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आना है, तो सेकंड ईयर का जो भी रिजल्ट है वो 10 फरवरी तक ही यहाँ पे आएगा। और अगर थर्ड ईयर में किसी का रिजल्ट री इवैल्यूएशन का नहीं आया है अभी तक भी, तो वो एक बार HPU जरूर कॉल कर ले। तो दोस्तों ये हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आप लोगों को यहाँ पे कोई डाउट आता है, आपकी कोई क्वेरी है, तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे, उसके बाद जो भी आपका डाउट या क्वेरी रहेगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने जो है वहाँ पे मुझे पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं उसको दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।